बड़े बुजुर्गों की बताई अनमोल बातें कृपया ध्यान से सुने, इसकी बिल्कुल भी ना करें। कभी भी शाम के समय घर में अंधेरा ना होने दें, कम से कम एक मोमबत्ती ही जला दें। जी हाँ, हमारे बुजुर्ग बताकर गए हैं, जब सांध्य काल होता है यानी कि शाम हो रही होती है तब या तो लाइट जला दें और लाइट नहीं आ रही है तो कोई मोमबत्ती या दीपक ही जला कर रखें।
ऐसे व्यक्ति जिनके माता पिता जीवित हैं तो उन्हें दक्षिण दिशा की तरफ मुंह करके खाना नहीं खाना चाहिए। प्रातःकाल सूरज उगने से पहले उठना चाहिए। अगर हम जल्दी उठते हैं तो हमारे घर के काम भी सारे आसानी से हो जाते हैं और हम सारे दिन एक बहुत अच्छी सी फील करते हैं। खाना खाने से पहले 30 मिनट पहले और 30 मिनट बाद तक पानी नहीं पीना चाहिए। अगर आप इस समय पानी पीते हैं तो आपको मोटापे की शिकायत हो सकती है, इसलिए पानी खाना खाने के आधे एक घंटे बाद ही पीना चाहिए। रात के समय हमेशा ब्रश करके सोएं और एक गिलास पानी पीकर भी सोना चाहिए। इससे आपके दांतों की सफाई रहेगी और कीड़े आदि नहीं लगेंगे। टूटे आईने में चेहरा ना देखें और टूटे बर्तन में खाना ना खाएं। जी हाँ, हमारे बुजुर्ग को कहना है कि आईना गिर जाए, चटक जाए तो उसमें चेहरा नहीं देखना चाहिए और ना टूटे बर्तन या चटके बर्तन में खाना खाना चाहिए, यह अशुभ होता है। अगर किसी पड़ोसी से कुछ ले तो उन्हें बिना मांगे वापस कर दें, नहीं तो अगली बार वो बहाने बना डालेंगे। जी हाँ, अगर आपको किसी ज़रूरत की चीज़ है तो उसको समय पर वापस लौटाना चाहिए। अगर किसी कार्यक्रम के लिए किसी के यहाँ से आप बर्तन लाते हैं तो लौटाते समय खाली बर्तन ना दें, चाहे उसमें दो चार बताशे ही रख दें, इससे दोनों ही घरों में बरकत रहती है। किसी रिश्तेदार के यहाँ बिना काम के बार बार मत जाइए, नहीं तो वहाँ आपकी महत्ता कम हो जाएगी। जी हाँ, अगर आप बिना बुलाए हर समय किसी के यहाँ जाएंगे तो वो धीरे धीरे आपसे खिंचना शुरू हो जाएगा, इसलिए कम से कम जाए। कभी भी घर में बर्तन ना बजाएं। जी हाँ, हमारे बुजुर्ग कहते हैं खाली बर्तनों को एक दूसरे से टकराना अच्छा नहीं होता है, यानी कि शुभ नहीं होता है। सुबह उठकर अपनी आंखों को ठंडे पानी से धोना चाहिए। अपने खाने में चीनी, मैदा और सफ़ेद नमक का उपयोग कम से कम करें। जी हाँ, ये सफ़ेद एक जहर है, इसलिए इनका कम से कम उपयोग करना चाहिए। सफ़ेद नमक की जगह आप सेंधा नमक का प्रयोग कर सकते हैं और चीनी की जगह खांड का प्रयोग कर सकते हैं। धूम्रपान और नशीले पदार्थों का सेवन बंद कर दीजिए, ये आपके स्वास्थ्य पे प्रतिकूल प्रभाव डालता है। दोपहर के खाने के साथ लस्सी या फिर छाछ पीना चाहिए। हम सब जानते हैं दही बहुत फ़ायदा करता है। अगर हम दोपहर के खाने के संग दही का किसी रूप में सेवन करते हैं तो हमारा पाचन बहुत अच्छा रहता है और हमें कब्ज की दिक्कत नहीं होती। सुबह उठकर थोड़ा हल्का गर्म पानी पिएं, इससे आपका गला साफ रहेगा।
सुबह की नाश्ते के साथ जूस ज़रूर पीना चाहिए। इसके पीछे उद्देश्य ये है कि अगर हम सुबह का नाश्ता बहुत अच्छा लेंगे तो हम सारे दिन हमें एनर्जी रहेगी। अगर हम दोपहर में खाना ना भी खा पाए तो भी हमें कोई दिक्कत नहीं होगी। रात के समय खट्टे फल कभी नहीं खाने चाहिए, क्योंकि इससे हमारा पाचन तंत्र सही काम नहीं करता है। रात को 10 बजे तक सो जाना चाहिए। जी हाँ, हमें टाइम पे सोना और जगना चाहिए ताकि हमारे स्वास्थ्य पे कोई प्रतिकूल प्रभाव ना पड़े। आज का काम आज करें, कल पर ना छोड़ें, नहीं तो यह आपकी आदत बन जाएगी। और आपको टाल मटोल की आदत से बचने के लिए कोई भी काम है तो वो यथाशीघ्र करिए। खाना खाते समय खाने को कम से कम बत्तीस बार चबाएं। खाने को आप जितना ज़्यादा अच्छी तरह चबाएंगे और जितना तरल रूप में जाएगा उतने अच्छी तरीके से आपका पाचन तंत्र काम करेगा। आइसक्रीम को कभी नहीं खाना चाहिए। जी हाँ, आइसक्रीम ठंडी होने के कारण बहुत स्वादिष्ट लगती है, लेकिन ये नुकसान करती है, इसलिए कम से कम खाएं या बिल्कुल ना खाएं। जितना हो सके अपना काम स्वयं करना चाहिए। जी हाँ, इससे आपको एक अच्छा सा फील भी हुआ और कि हमने अपना काम खुद किया है, दूसरे पे हम डिपेंड भी नहीं रहेंगे। कोई भी शुभ कार्य करने से पहले भगवान की पूजा करें। जी हाँ, अगर आप कोई भी कार्य कर रहे हैं, स्टार्ट कर रहे हैं, उससे पहले भगवान को याद जरूर करें, उनको नमन करें। कम से कम छः से आठ घंटे की नींद ज़रूर लें। अगर आपकी नींद पूरी हो जाएगी तो आप अगले दिन बहुत चेयरअप होके सारे काम कर सकेंगे। ताज़ा बनाया हुआ खाना 40 मिनट के बाद नहीं खाना चाहिए, क्योंकि उसमें बैक्टीरिया पनप जाते हैं, इसलिए यथाशीघ्र बनाया हुआ खाना खा लें। दिन में आठ से दस गिलास पानी सिप सिप करके ज़रूर पिएं। जी हाँ, पानी एक तो ज़्यादा पीना चाहिए और धीमे धीमे घूंट लेकर पीना चाहिए, एक साथ ना पिएं। रात को सोते समय मोबाइल अपने पास कभी ना रखें। जी हाँ, हम सब जानते हैं मोबाइल से अल्ट्रावायलेट रेंज निकलती है जो हमारे शरीर और हमारे दिमाग को नुकसान पहुंचाता है। अपनी दवा को कभी ठंडे पानी के साथ ना लें। जी हाँ, अगर आपको लेना या तो दूध के संग या नॉर्मल पानी के संग ही अपनी दवाई लेनी चाहिए। आज का काम आज करें, कल पर ना छोड़ें, क्योंकि अगर ये टालने की आदत बन गई तो आपका काम समय पर कभी पूरा नहीं हो पाएगा। अच्छा है, आपको ये टिप्स बहुत अच्छी लगी होंगी, कृपया कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर पहली बार चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।